86 जले के मोट नगर में आज बहुजन समाज पार्टी के प्त्याशी अरामिका महेंद्रो गौतम के साथ आज बहुजन समाज पार्टी के कारेकर्टाओं समेश सक्रियनेताओं एपार्टी की रैली में सक्रियता से अपनी भूमिका नभाल इस दौरान बहुजन समाज पार्टी की रैली में बेस्पी की क्या पहचान नीला जंडा हाती निशान के साथ विविन प्रकार के नारों से भी भारी जनसलाब के साथ लोगों में असमंजस की स्तिती बन गई आप लोगों को लगने लगा कि कहीं न कहीं बहुजन समाज पार्टी भी पीछे नहीं और अन्य दलों पर भी भारी पर सकती है जहां बहुजन समाज पार्टी की प्रत्याशी ने कहा कि ये सरकार और प्रत्याशी सर्वजन हिताय सर्वजन सुखाय की राजनिती करती है इसलि जी जी नमस्कार मेरा नाम अनामी का महिंदर कुमार गौतम है और मैं बहुजन समाज पार्टी के अधिकरत प्रत्यासी हूँ आज हमारे द्वार रोड सो निकाला जा रहा है उसका देश से यही बताना है कि पूरे मौट नगरवासी सभी लोग यह देख लें कि हमारे साथ सर्वजन का सभी लोगों का साथ है और सभी लोग हमें आसीरवाद दे रहे हैं हमें जितानी के लिए प्रयासरत है यह पूरे नगर में भिरमाड़ हम लोग कर रहे हैं। और पूरे नगर में पूरे बाडों में हम लोग भरमर कर रहे हैं और सभी लोग हमारे साथ जोड़ते जा रहे हैं सर्ब लोगों का आशिरवाद है बिल्कुल बोटों में तब्दील होगा आपको जनता से में यह अपील करूंगी कि आप लोग खाना नंबर एक में चुनावचिन हाती पर बिल्कुल उपर ही है आपको नीचे देखना ही नहीं है सबसे उपर महर लगा कर मुझे भारी मतों से विज कार किया जाता है बागी पार्टियों में ऐसा कार नहीं किया जाता है और गरीब बंचितों का ध्यान नहीं रखा जाता है लेकिन बहुजन समाज पार्टी बहुत ही जो है सर्वजन हिताय के साथ काम करती है इसलिए लोग हमें चुनना और हमारे साथ रहना पसंद कर रहे ह बिपक्षी दल तो सब मतलब परास्त पर चुके हैं उनको हमारी लोग प्रियाता से इतना भय आ चुका है कि वो कहीं मुझे नजरी नहीं आ रहे हैं जहां पर देखो जहां तर मेरा ही जनसेलाव आप देख सकते हैं महलाएं बच्चे बच्चे तक हमारे साथ मौझूद हैं और यहां तक ही मैं तो कहूंगी कि यह किरपा है देखिए आज कितना अच्छा मौसम है और जैसे कि बारिस की बुंदे कहते हैं कि बहुत सुब मानी जाती हैं बस वह बुंदे हमारे साथ हमारे साथ साथ चल रही है और हमें अपना आशीरवाद परलोग से भी मिल रहा है